हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेक्नो शॉप पर और आज हम आपके लिए लाए हैं फास्ट चार्जर के अन्बॉक्सिंग तो हमारे साथ आखिर तक बने रहिए तो दोस्तो आपके सामने है फिलिप कार्ड स्मार्ट बाई का फास्ट चार्जर और इसके ठीक पीछे इस प्रोड़क्ट की डिटेल दी गई है जिसमें इन्पूट आउटपूट और ये फुली मेड इन इंडिया प्रोड़क्ट है यहां पर इसकी प्राइस दी गई है जो के हमारी पर्चेस प्राइस से अलग है इसके असल प्राइस मैं आपको आखिर में बताऊंगा दोस्तो ये बॉक्स इसके प्राइस के मुताबिक दिखाई दे रहा है चलिए इसे उपन करते हैं और इसकी पैकेजिंग अलग करते हैं चलिए दोस्तों हम इसे ओपन करके देखते हैं इसे ओपन करने पर हमें बॉक्स में एक माइक्रो यूएसबी केबल जो के एक मीटर से ज्यादा नज़र आ रही है और जहां तक मैं इसे देख रहा हूं इसकी बिल्ट कॉलिटी बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है और मुझे लगता है कि यह आराम से छे मैने से ज्यादा सर्विस देगी है बढ़ी अच्छी खुबसूरत ब्रैंडिंग के साथ इसका लोगो भी बनावा है हमें नजर आ रहा है साथ इस बॉक्स में हमें एक खुबसूरत सा प्लास्टिक कवर में रैप किया हुआ एक अडैप्टर नजर आता है और एक मैनुवल बुक दी गई है इसे कैसे योज़ करें और इस प्रोड़क्ट के रिगार्डिंग जो भी इंपरमेशन है इसमें दी गई है तो चलिए दोस्तो अब हम इसका चार्जिंग टेस्ट लेकर देखते हैं सबसे पहले हम अडैप्टर को सर्किट बोड से कनेट करते हैं इसका स्विच आउन करने के बाद अब हम इसे मुबाइल से कनेट करके देखते हैं हमारे पास इस वक्त सैमसंग का जे टू सिक्स मुबाइल अविलेबल है जब हम इसे कनेट करते हैं इस वक्त टाइम शो हो रहा है 3.39 प्यम और बैटरी है 77% अब हम 10 मिनट तक का वेट करते हैं और उसके बाद देखते हैं दोस्तो चलिए दोस्तो कुछ समय बाद देखते ह हैं इस वक्त टाइम में 3.51 प्यम और बैटरी 83% चार्ज हुई है इसका मतलब है कि हमारी बैटरी 6% के इसाब से चार्ज हुई है और यह बहुत अच्छा रेशो है दोस्तो चलिए दोस्तो चार्जिंग टेस्ट के बाद अब हम हमारी अगली स्टेप की तरफ बढ़ते हैं 10 मिनिट तक के जो इसने मोबाल को चार्ज किया तो उसके बाद इसका हीटिंग टेस्ट क्या है वो देख लेते हैं तो दोस्तो जैसा कि मैं इसे टच करके देख रहा हूं यह जरा भी गरम नहीं हुआ है बहुत ही बढ़िया प्रोड़क्ट हैं आप इसे फिलिपकार्ट ए 179 में फिलिपकार्ड पर उपलब्द है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में अगर आपको हमारा काम पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट्स कीजिए थेंक यूँ